मेष राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल पर। दोस्तों आप सभी को बता दे दो चीज जेब में हमेशा रखना, पूरी दुनिया आपके कदमों में झुकेगी। जी हां दोस्तों, कल से यह वीडियो आप सभी के लिए रामबाण साबित होने वाला है, इसीलिए आज के इस वीडियो को समय निकालकर शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देख लीजिएगा। दोस्तों चाहे आप सभी के सामने कोई भी वीडियो क्यों ना आ जाए, लेकिन इस वीडियो को नजरअंदाज करने की गलती मत करना। जी हां दोस्तों, यह वीडियो नहीं आप सभी के लिए रामबाण है। यदि आप इसे एक बार अंत तक देख लेंगे और जो बात इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं उसे अपने जीवन में मात्र एक बार उपयोग कर लेंगे तो दोस्तों आप सभी के जीवन का हर एक सपना सच हो जाएगा। फूटी से फूटी किस्मत भी चमकने लगेगा और विराम से वीरान जिंदगी भी खिलने लगेगा। जी हां दोस्तों, इस बात की हम फुल गारंटी लेते हैं। बस आप समय निकालकर वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। जी हां, बस यह एक चीज अपने जेब में रख लो। अगर आप इस चीज को अपने जेब में रख लेते हैं तो आपका जीव हमेशा पैसों से भरा रहेगा और आप पैसा गिनते गिनते थक जाओगे। जी हां, आप बिल्कुल ही सही सुन रहे हैं। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो एक बार इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखिए और इस चीज को अपने पास रख लीजिए। फिर आप रंक से राजा बन जाएंगे और आपके पास आपके पैसा गिनने का समय तक नहीं बचेगा। आपके पास पैसा पानी की तरह बहकर आएगा और आपके दुश्मन हैरान हो जाएंगे, क्योंकि अब आपका किस्मत हीरे से भी तेज चमकेगा और आप पैसा गिनते गिनते थक जाओगे। अब आपका हर सपना सच होगा, क्योंकि अब आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है। आपके कुंडली में ऐसा चमत्कार होगा जिसे देखने के बाद आप हैरान हो जाएंगे और आपकी बता दें कि अब आपके दुखों का अंत होगा, क्योंकि अब आपके ऊपर माता पार्वती का आशीर्वाद पड़ चुका है। अब आपके रोने धोने का समय गया। अब आप सिर्फ और सिर्फ खुशियां मनाएंगे। तो आखिर वह एक चीज क्या है जिसे आप अपने जेब में रख लेंगे तो आप पैसा गिनते गिनते थक जाओगे। आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। साथ ही अगले 4 दिनों के अंदर आपके घर में एक अजीब घटना होगी और आपकी बता दें कि अगर यह भविष्यवाणी गलत हुई तो पूरे 11 लाख का जुर्माना दूंगा। जी हां, आज तक मेरा भविष्यवाणी गलत नहीं हुआ है, क्योंकि हम जो भी जानकारी देते हैं वह सभी जानकारी आपके ग्रह गोचर पर आधारित रहता है।
मेरा भविष्यवाणी पत्थर का लकीर है जो कि कभी भी गलत नहीं हो सकता, और इस बात का मैं 100% गारंटी के साथ कह सकता हूं। आज का ज्योतिष कार्यक्रम जो नहीं देखेगा वह महामूर्ख होगा, क्योंकि ऐसा ज्योतिष कार्यक्रम बहुत ही छानबीन के बाद बनाते हैं। और अगर एक बार आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को मिस कर देते हैं तो दोबारा आपको ऐसा ज्योतिष कार्यक्रम देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इस प्रकार का मौका बार-बार नहीं आता है। और आज का ज्योतिष कार्यक्रम जो शुरू से लेकर अंत तक देख लेगा वह मालामाल हो, हो जाएगा। आपकी बता दें कि आपके घर में एक बहुत ही बड़ी और चमत्कारी घटना होने वाली है और यह घटना आपको राजा बना देगी। जी हां, यह घटना साक्षात देवी का रूप होगी, लेकिन आने वाले चार दिनों के अंदर आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी होगी। कौन सी सावधानियां बरतनी होगी और आने वाले चार दिनों के अंदर वह कौन सी घटना होगी जो कि आपके पूरे जीवन को बदल कर रख देगी, सारी बातें आगे हम ज्योतिष कार्यक्रम में विस्तार से बताएंगे। लेकिन उसे जानने से पहले जितने भी गणेश जी के सच्चे भक्त हैं, इस ज्योतिष कार्यक्रम को देख रहे हैं, वह अपने प्यारे हाथों से इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक प्यारा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश से तीन बार अवश्य लिखें, जिससे गणेश जी का आशीर्वाद आपके ऊपर सदैव बना रहेगा। आने वाले चार दिनों के अंदर आपके घर में जो घटना होने वाली है वह घटना यह है कि आपके घर में एक देवी सांप का रूप लेकर आपके घर आएगी और आप उसे सांप को मामूली सांप समझने की भूल ना करें। वह कोई मामूली सांप नहीं बल्कि साक्षात माता लक्ष्मी का रूप होगी और यह सांप आपको रंग से राजा बना देगी। अगर आने वाले चार दिनों के अंदर आपके घर में कोई सांप दिखाई देता है या फिर निकलता है तो उसे मारने की कोशिश ना करें, वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। उसे प्रणाम करके जाने दें और वह सांप देवी का रूप लेकर आपके घर में पिछले सात सालों से रह रही है और इस बात का आपको जरा सा भी कानो कान खबर नहीं है। यहां तक कि आपकी रक्षा भी यह देवी कर रही है। कई बार आप बुरे से बुरे स्थिति में फंसते थे, लेकिन यह देवी आपको हर समस्याओं से निकाली है। कई बार तो आप मरते मरते बचे हैं और इसका कारण माता लक्ष्मी है, जो कि आपकी रक्षा पिछले सात सालों से कर रही है। आपकी बता दें कि ऊपर वाले का दो बड़ा फैसला आ गया है। जी हां, आप बिल्कुल ही सही सुन रहे हैं। ऊपर वाले ने आपके लिए दो बड़े फैसले भेजे हैं। यह फैसला आपके जीवन को बदल देगा। आपने जिस चीज के लिए मेहनत किया था, अब वह सारी चीज आपको मिलने वाली है। यूं कहें तो अब आपकी मेहनत का फल आपको मिलने वाला है, क्योंकि कहते हैं कि भगवान के घर देर है परंतु अधेड़ नहीं। ठीक इसी प्रकार आप जिस चीज के हकदार थे, अब वह चीज आपको मिलने वाला है। जिस चीज के लिए आपने दिन रात मेहनत किए थे, खून पसीना बहाया था, अब वह चीज आपके कदमों में होगी। जी हां, अब आपके दुश्मनों का आंखें खुली की खुली रह जाएगी, क्योंकि अब आपका किस्मत सोने के रथ पर सवार होने जा रहा है। यूं कहे तो अब आप राजा बनने वाले हैं। अब आप राजा बनने की तैयारी कर लीजिए। अब आपके रोने धोने का समय समाप्त हो गया है। अब हंसने और खुशी मनाने का समय आ गया है, क्योंकि बहुत दिन आप रो लिए। अब आपके दुश्मन रोएगा और आप खुशियां मनाएंगे। आपके दुश्मनों ने आपको बहुत परेशान किया है। आपने अपने जीवन में कितनी भी बड़ी परिस्थिति आ जाए, लेकिन आपने कभी भी भगवान से भरोसा नहीं उठने दिया। आप दिन रात यही सोचते थे कि आखिर एक ना एक दिन यह सब ठीक हो जाएगा, और आप जिस समय का बेसब्र से इंतजार कर रहे थे, आखिरकार वह समय अब आ चुका है। अब शनिदेव जी ने दो बड़े फैसले सुनाए हैं। अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। अब आपका किस्मत हीरे मोती से भी तेज चमकेगा। बहुत बड़ा झटका लगने वाला है। आपका जिंदगी समाप्त होने वाला है। जी हां, ऐसा भयानक घटना होने वाला है। आपको बता दें, अगले चार दिनों के अंदर तीन बड़ी भयंकर घटना होने वाला है। जी हां, एक साथ तीन बड़ी घटना आपके जीवन में घटित होने वाला है, जिनके बारे में सुनकर आपका पैरों तले जमीन खिसक जाएगा। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अगले चार दिनों के अंदर जो घटना आपके जीवन में घटित होने वाला है, ऐसा घटना आज तक किसी के जीवन में नहीं हुआ है। पहली बार आपके जीवन में ऐसा भयंकर घटना होने वाला है। बहुत दर्दनाक घटना आपके जीवन में घटित होने वाला और बड़ी-बड़ी कामयाबी भी आपको मिलने वाला है। इसलिए चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि एक तरफ जहां आपके साथ तीन बड़ी घटना होने वाला है, वहीं दूसरी तरफ आपके जीवन में पांच बड़ी खुशखबरी दस्तक देने वाला है। जी हां, पांच बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त होने वाला है। सिर्फ चार दिनों के अंदर पांच बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगी। यह खुशखबरी आपको हर हाल में मिलकर रहेगा। पांच बड़ा सपना आपका सच होने वाला है। आपको बता दें, जिस चीज के लिए आप सालों से इंतजार कर रहे थे, वह चीज अब आपको मिलकर रहेगा। अब आपका यह सपना सच होकर रहेगा, क्योंकि आपका कुंडली में धन प्राप्ति योग का निर्माण हो चुका है, जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत खास है। आप बता दें, अगले चार दिनों के अंदर कुछ ऐसा भयानक चमत्कार होने जा रहा है कि आपके लिए एक साथ चारों तरफ का दरवाजा खुल जाएगा और आपका जीवन में चार चांद लग जाएगा। दो, आपको बता दें, आपके जीवन में बहुत बड़ा उलटफेर होगा। आपके जीवन में बहुत बड़ा परेशानी दस्तक देने वाला है। आपके जीवन में अचानक बहुत बड़ा संकट आने वाला है। मुझे पता है आप कितना मजबूर है, कितना ज्यादा आप परेशान हैं, मुझे सब कुछ पता है। आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो बात आपको बताने वाले हैं, उसे सुनकर आंखों से खून का आंसू बहेगा।
अगले चार दिनों के अंदर आपके जीवन में कई प्रकार की खुशियां दस्तक देगी। बस आपको कुछ विशेष बातें का ध्यान रखना होगा, कुछ विशेष सावधानी आपको व्रतनीय होगी, जो आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। आपको बता दें, पचहत्तर साल बाद आपका कुंडली में एक महायोग का निर्माण हुआ है। जी हां, पचहत्तर साल बाद आपका कुंडली में उजाला होने जा रहा है। बस अगले चार दिनों तक यह एक गलती मत करना, वरना जिंदगी भर खून का आंसू रोना पड़ेगा। तो आखिर फिर अगले चार दिनों तक आपको कौन-कौन सी सावधानी बरतनी होगी और कौन-कौन सा विशेष बातों का आपको ध्यान रखना होगा, आइए इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक जरूर करिएगा। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय मां काली, जय मां दुर्गा, जय मां भवानी अवश्य लिखें। अब यह होकर रहेगा, इसे होने से कोई नहीं रोक सकता है। आपको बता दें, एक बड़ी गुप्त खबर आपके लिए भेजा है। जी हां, आपको बता दें, त्रिलोक से यह ये गुप्त संदेश आया है, इसलिए इस मजाक समझने की भूल मत करना, क्योंकि आज की ज्योतिष कार्यक्रम ग्रह गोचर के आधार पर आधारित है, जो कि सौ प्रतिशत सटीक है। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना, ऐसा ज्योतिष कार्यक्रम बार-बार नहीं बनेगा। आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत किस्मत वाले हैं जो आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को देख पा रहे हैं। मैं आपको लिख कर देता हूं, यह आपके लिए सफलता का द्वार खुलने वाला ज्योतिष कार्यक्रम साबित होगा। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपकी सारी परेशानी जड़ से खत्म कर देगा। ऐसा ऐसा मूल मंत्र इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको पता चलने वाला है। आपको बता दें, सिर्फ चार दिनों के अंदर आपके घर यह एक देवी दस्तक देगी। यह देवी मां आपसे बहुत ज्यादा प्रसन्न हो चुकी है, इसलिए यह देवी मां अब आपको कुछ देना चाहती है। यह देवी मां आपके घर प्रवेश करेगी और आपको करोड़पति बना देगी। आपको बता दें, भगवान के घर देर होते हैं परंतु अंधेर नहीं। मुझे पता है आपको यह बात सुनकर थोड़ा हंसी भी आ रहा होगा, आपको मजाक भी लग रहा होगा, लेकिन मैं आपको इस बात की गारंटी देता, यह देवी मां आपके घर में सौ प्रतिशत प्रवेश करने वाली है और आपको तथा आपके पूरे परिवार को धन से मालामाल कर देगी। इतना बड़ा चमत्कार यह देवी मां आपके जीवन में करने वाली है। अब तो भगवान भी आपको कामयाब होने से नहीं रोक सकता है, क्योंकि अब जो बड़ी कामयाबी आपको मिलने जा रहा है, यह कामयाबी आपको कलयुग की सबसे बड़ी कामयाबी मिलने वाला है। आपकी कामयाबी देखकर दुश्मन का माथा गर्म हो जाएगा। इतनी बड़ी कामयाबी आपको मिलने वाला है। आपको बता दें, इतनी बड़ी कामयाबी देखकर आप भी कहेंगे, धन्य हो प्रभु, आप और आपकी लीला।
आपने तो हमारी किस्मत ही बदल दी, आपने तो हमारी जीवन ही बदल दी। ऐसी बड़ी खुशखबरी आपने दी, इसके लिए आपको कोटि कोटि नमन करते हैं, कोटि कोटि आपको प्रणाम करते हैं। प्रभु ऐसे ही कृपा दृष्टि हमारे ऊपर बनाए रखना, हमेशा आपके चरणों में पड़ा रहूंगा, क्योंकि प्रभु ने आपको खुशखबरी ही ऐसी दे है जिसे सुनकर आपको झटका भी लग सकता है। कलयुग की सबसे बड़ी और सबसे महत्वपूर्ण खुशखबरी कुछ ही देर में आपको मिलने वाला है। बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। जी हां, आपको बता दें, शनि देव का कौवा लाया गुप्त संदेश, अब आपको मिलेगी बहुत बड़ी खुशखबरी। अब आपको बहुत बड़ा खुशखबरी प्राप्त होने वाला है। हो जाओ तैयार, क्योंकि एक बड़ी गुड न्यूज आपको मिलने वाला है। आपको बता दें, न्याय का देवता भगवान शनिदेव ने भेजा है आपके लिए बहुत बड़ा गुड न्यूज। जी हां, यह गुड न्यूज आपको हर हाल में मिलकर रहेगा। जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं, भगवान के घर देर होते हैं परंतु अंधेर नहीं। भगवान हमें जब भी देते हैं छप्पर फाड़ के देते हैं। आपको बता दें, जीवन में कभी किसी चीज की आपको कमी नहीं होगा। बस आपको यह एक काम कर लेना है, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। कि आपको बता दें, भगवान खुद अपने हाथों से आपका कर्मों का फल आपको देने वाले हैं। आपको बता दें, भगवान शनिदेव महाराज जब किसी व्यक्ति पर एक बार मेहरबान हो जाते हैं तो उनके जीवन में तरह तरह का परिवर्तन होने लगता है। वह व्यक्ति दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करने लगता है और ऐसा ही अब आपके जीवन में होने वाला है। अब आप भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से करोड़ों का धन संपत्ति हासिल करेंगे, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। आपको बता दें, भगवान शनिदेव महाराज जिस व्यक्ति पर एक बार मेहरबान हो जाता है, उनका जीवन धन धान्य से भरपूर हो जाता है। वह व्यक्ति धन से मालामाल हो जाते हैं। लेकिन अगर भगवान शनिदेव महाराज किसी व्यक्ति से नाराज हो जाते हैं, किसी व्यक्ति से क्रोधित हो जाते हैं, तो उनका जी नरक बना देता है, उस व्यक्ति को करोड़पति से भिखारी बना देता है। इसीलिए आपसे एक ही बात कहना चाहेंगे कि अगर आप अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं आपका जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्या न आए, अगर आप चाहते हैं आपका जिंदगी में एक भी गम ना हो, तो अगले 24 घंटे तक हो जाइए सावधान। अगले 24 घंटे तक आपको किसी भी प्रकार की कोई गलती नहीं करना है। अगर आप एक छोटी सी भी गलती करते हैं तो आपको बहुत बड़ी परेशानी हो सकता है, आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। इसलिए अगले 24 घंटे तक आपको किसी भी प्रकार की कोई गलती नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना। अगले 24 घंटे तक फूंक फूंक कर अपना कदम आगे बढ़ना, नहीं तो बहुत बड़ी परेशानी में आप फंस सकते हैं। तो आखिर अगले 24 घंटे तक आपको कौन कौन सी गलती करने से बचाना है और कौन कौन सी बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है, कौन कौन सी सावधानी आपको बरतनी, इसके बारे में मैं संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं।
लेकिन सबसे पहले आपसे हाथ जोड़कर विनती करते हैं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से जय शनिदेव महाराज अवश्य लिखें। शनिदेव महाराज का कृपा दृष्टि आपके एवं आपके पूरे परिवार के ऊपर हमेशा बना रहेगा। भगवान शनिदेव महाराज आपका हर एक मुराद पूरा करेगा। आपको बता दें, आज का यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, क्योंकि यह ज्योतिष कार्यक्रम गृह गोचर के आधार पर अच्छे से जांच पड़ताल करने के बाद निर्माण किया गया है। इसलिए आज का ज्योतिष कार्यक्रम सबसे स्पेशल है। आज का ज्योतिष कार्यक्रम सबसे खास है। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए रामबाण साबित होगा, बशर्ते आपको ज्योतिष कार्यक्रम शुरू से लेकर आखिरी तक देखना होगा। आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। जी हां, बहुत बड़ा गुड न्यूज मिलेगा। सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। इतना बड़ा गुड न्यूज आपको मिलने वाला है, तो आखिर शनिदेव का कौवा आपके लिए कौन सा गुप्त संदेश लेकर आया है, कौन सा गुड न्यूज आपको मिलने वाला है, आइए इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। इसलिए आपका दायित्व बनता है कि आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देखें। मैं इस बात की आपको गारंटी देता हूं, आपकी समय की बर्बादी नहीं होगा, क्योंकि आज इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से जो ज्ञानवर्धक जानकारी आपको बताने वाले हैं, उससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। उससे आपका जीवन हजार गुना तेज चमकेगा। सिर्फ 24 घंटे के अंदर जो बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है, सुनकर आप खुशी से गदगद हो जाएंगे, सुनकर आप खुशी से नाचने लगेंगे। इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है, अब सोने पर सुहाग होने वाला है, क्योंकि खुशखबरी ही ऐसा मिलने वाला है, क्योंकि न्याय का देवता भगवान शनिदेव महाराज आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं, जिस वजह से आपका कुंडली में एक साथ तीन महायोग का निर्माण हो चुका है। आपको बता दें, धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा से आपका कुंडली में धन लक्ष्मी योग का निर्माण हो चुका है और भगवान श्री गणेश जी के आशीर्वाद से स्वार्थ सिद्ध योग का निर्माण हो चुका है तथा भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपका कुंडली में शनि का शस योग बन चुका है। इसलिए अब आपका किस्मत पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं करेगा। अब आपका किस्मत पूरी तरह से बदल जाएगा। अब आपको बहुत बड़ी बड़ी कामयाबी मिलेगा, बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरी आपके घर में तक देगी। अब आप धन से माला माल हो जाएंगे। अब आपके पास धन संपत्ति की कमी नहीं रहेगा। अब आपके पास धन दौलत से जुड़ी कोई भी परेशानी देखने को नहीं मिलेगा। आपका दुश्मन भी आपका कामयाबी देखकर ताली बजाएगा। इतनी बड़ी कामयाबी आपको मिलने वाला है। 33 करोड़ देवी देवताओं ने दिया बड़ा संकेत, इसलिए हो जाइए सावधान, नहीं तो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हो। आपको बता दें, आपके जीवन में कुछ ऐसा होने वाला है जिन्हें सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। सच्चाई सुनकर दोनों आंखों से आंसू बहेगा। ज्योतिष कार्यक्रम बहुत खास और महत्वपूर्ण है, इसलिए शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले अभी तक इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो तो सबसे पहले ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में बिना संकोच किए सच्चे श्रद्धा भाव से जय श्री गणेश, जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। गुरु जी का आशीर्वाद सीधा आपको प्राप्त होगा। इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं, अगर आप ध्यान से सुन लेते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। आपका किस्मत में चार चांद लग जाएगा, करोड़ों का धन संपत्ति आपको मिलेगा। लेकिन ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा आखिरी तक देखना होगा। जानकारी के लिए आपको बता दें, मनुष्य के जीवन में कई प्रकार की समस्याएं आती हैं। मनुष्य के जीवन में कई प्रकार की घटना होता है और इन सभी परेशानियों से, सभी घटनाओं से बचने का उपाय सिर्फ और सिर्फ कुंडली में छुपा हुआ है। आपका कुंडली को देखकर हम लोग यह पता लगते हैं कि आपके जीवन में कौन-कौन सी परेशानी आने वाला है, कौन-कौन सी परेशानियों से आपको सामना करना होगा। इन सभी के बारे में एक-एक जानकारी आपको बताने वाले, इसलिए आज की ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके जीवन के लिए बहुत खास है और आपके जीवन में काम आने वाली ज्योतिष कार्यक्रम है। इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से आपको यह भी बताएंगे कि आपके जीवन में कितना परसेंट सकारात्मक प्रभाव पड़ने वाला है और कितना परसेंट आपका जीवन में नकारात्मक प्रभाव पड़ने वाला है। तो कुल मिलाकर ज्योतिष कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, बहुत खास होने वाला है। तो आखिर अगले 24 घंटे के अंदर आपको कौन-कौन सी खुशखबरी मिलने वाला है, कौन-कौन सा चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। तो आपको बता दें, आपको संसार की सारी खुशियां मिलने वाला है, क्योंकि आपके ऊपर 33 करोड़ देवी देवता मेहरबान हो चुके हैं। 33 करोड़ देवी देवताओं का आशीर्वाद आपको इस समय अवधि में प्राप्त होने वाला है, इसलिए अब आपका जीवन बवाल मचाने वाला है। बस यह एक गलती मत करना, दुश्मन का होश उड़ जाएगा। इतनी बड़ी कामयाबी आपको मिलेगा। अब आपका जीवन में खुशियों का कमल खिल उठेगा और आपका जीवन सुंदर हो जाएगा। आपको बता दें, यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत ज्यादा लाभदायक साबित होगा। आपको बता दें, पिछले 5 सालों से आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान चल रहे थे। पिछले 5 सालों से आप बहुत ज्यादा कष्ट झेल रहे थे, लेकिन अब आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है।
अब आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि पिछले समय अवधि आप जितना ज्यादा दुख तकलीफ सहे हैं वह आपका पिछले जन्म में किए गए कर्मों का नतीजा था, जिसका सजा आपको इस जन्म में मिल रहा था। लेकिन अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। अब आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगा, यह मैं आपको फुल गारंटी के साथ कहता हूं। अब आपको सफलता की चाबी मिलने वाला है। जी हां, सफलता की चाबी अब आपके हाथ में होगा और आपको बड़ी कामयाबी मिलेगी। सिर्फ 24 घंटे के अंदर 15 साल पुराना खजाना आपको मिलने वाला है। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, बहुत पुराना खजाना आपको मिलने वाला है। यह खजाना आपको हर हाल में मिलकर रहेगा, परंतु यह एक गलती भूल से भी मत करना, वरना आपका सपनों पर पानी फिर जाएगा। सिर्फ आपको यह एक गलती करने से बचाना है, फिर देखना आपका किस्मत का पासा किस प्रकार से पलट है। जो सपना बचपन से आप देखते आ रहे हैं, आपका वह सपना एक झटके में पूरा हो जाएगा। जिस चीज के लिए आप सालों से तड़प रहे हैं, वह चीज आपको एक झटके में मिल जाएगा। धन दौलत, गाड़ी, बंगला, सब कुछ आपके पास होगा। बस आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना है। 33 करोड़ देवी देवताओं की कृपा से आपका हर एक सपना पूरा होगा, आपका सभी सपने साकार होंगे। यह बात आप लिख कर रख लो। मेरा भविष्यवाणी और ईश्वर का लिखा कोई बदल नहीं सकता है, इसलिए आपको यह सभी खुशखबरियां मिलकर रहेगा। इस बात की गारंटी है, आपके जीवन में एक बहुत बड़ी शुभ घटना होने जा रहा है, ऐसा संकेत मिल चुका है। जी हां, आपको बता दें, यह कोई मामूली घटना नहीं है। यह घटना आपकी जिंदगी बदल देगी। अगले 24 घंटे के अंदर सोने की अंडा देने वाली मुर्गी हाथ लगेगी। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, सोने की अंडा देने वाली मुर्गी आपके हाथ लगेगा। इतना बड़ा भयंकर बदलाव आपका कुंडली में हो चुका है। आप बता दें, पूरे 21 साल बाद आपका कुंडली में ऐसा महासंयोग निर्माण हुआ है, आपका गृह में इतना बड़ा बदलाव हुआ है जो कि एक झटके में आपका जीवन बदल कर रख देगा। एक झटके में आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुंदर बना देगा। आपको बता दें, अब आपका सोने चांदी से भी तेज चमकने वाला है। बस आपको ज्योतिष कार्यक्रम पूरा आखिरी तक देखना है। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम साबित होने वाला है। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपका जीवन बदल कर रख देगा। तीन बड़ी बातों का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। इतनी बड़ी और भयंकर सुनामी आपके जीवन में आने वाला है। आपको बता दें, जो लोग आपका मजाक उड़ाते थे, जो लोग आपका इज्जत नहीं करती थी, वे लोग भी अब आपके सामने घुटने टेक देंगे। जिस जिसने आपको धोखा दिया है, वे सभी लोग आपके सामने शर्मिंदगी महसूस करेगा, क्योंकि वे सभी लोग अब आपके कदमों में गिरने वाले हैं। क्योंकि खुशखबरी ही इतनी बड़ी आपको मिलने वाला है, कामयाबी ही आपको इतना बड़ा मिलने वाला है। जी हां, आपको बता दें, आपको जीवन में जितना ज्यादा परेशानी हुआ है, शायद ही किसी व्यक्ति को हुआ होगा। आपको एक से बढ़कर एक परेशानी जीवन में देखने को मिलेगा।
कदम कदम पर आपको परेशानियों का सामना करना पड़ा है, लेकिन अब आपके लिए सफलता का ताला खुल चुका है। अब आपको जो बड़ी सफलता मिलेगा उसे देखकर दुनिया के सारे लोग ताली बजाएंगे। इतनी बड़ी सफलताएं आपको मिलने वाला है। अब आप पीछे मुड़कर नहीं देखोगे। ऐसा समय आपका कुंडली में निर्माण हो चुका है। बहुत शुभ योग का निर्माण आपका कुंडली में होने जा रहा है, क्योंकि आपका कुंडली में एक साथ तीन महासंयोग बन चुका है। धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा से आपका कुंडली में धन प्राप्ति योग का निर्माण हो चुका है और देवों का देव महादेव जी के आशीर्वाद से आपका कुंडली में शिव योग का निर्माण हो चुका है तथा शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से एसएस योग का निर्माण हो चुका है। इसलिए अब आपको जीवन की सारी खुशियां मिलने वाला है। आपको बता दें, पिछले समय अवधि में आपने बहुत दुख झेला है, बहुत ज्यादा कष्ट अपने सहा है। आपके जगह कोई और होता तो जीवन से हार मान लेता। आप बहुत मजबूत इंसान हैं और आप बहुत जिद्दी भी हैं। आप अपने मन में जो एक बार ठान लेते हैं उसे करके ही दम लेते हैं और यही आपका सबसे बड़ा सफलता का राज साबित होने वाला है। आपका जिद ही आपको सफलता दिलाएगी। ये बात आप लिख करके रख लो। आपको बता दें, आपके जीवन में बहुत बड़ा खेल होने वाला है। आपका जीवन में बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है। जो आपका किस्मत में नहीं है वह भी अब आपको मिलने वाला है। आपकी जीत पक्की है। आपको हारने वाला दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ है। बस आपको अपने अंदर यही जुनून रखना है जो जुनून अभी आपके पास है। वैसे तो अगले 24 घंटे के अंदर एक ऐसा कीमती चीज आपके हाथ लगेगा जिससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा, आपका जीवन का सारा खेल बदल जाएगा। तो अगले 24 घंटे के अंदर आपको कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है और कौन-कौन सा चमत्कार आपके साथ होने वाला है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं। आप लोगों से मैं रोज हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि आप हमारे ज्योतिष कार्यक्रम को लाकर दें, लेकिन आप लोग मेरी ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं करते हैं। ज्योतिष कार्यक्रम देखकर आप लोग चले जाते हैं, लेकिन आज आपको मेरा ज्योतिष कार्यक्रम लाइक करना होगा। आज कोई बहाना नहीं चलेगा। आपसे हाथ जोड़कर विनती करते हैं, आज ज्योतिष कार्यक्रम को आप लाइक जरूर करें। मैं आपके लिए फ्री में इतना अच्छा जानकारी लेकर आता हूं और इसके बदले आपसे एक लाइक ही तो मांगता हूं, तो कृपया करके एक लाइक ज्योतिष कार्यक्रम को जरूर कर दें। अगले 24 घंटे के अंदर आपका किस्मत का पासा पलटने वाला है। जान के लिए आपको बता दें, यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए किसी वरदान से काम नहीं है। अगर आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा।
आपका किस्मत पूरी तरह से चमक उठेगा। आपका किस्मत हजार गुना तेजी से बदलेगा। घोड़े की रफ्तार से आपका किस्मत में परिवर्तन होगा। आपका जलवा पूरा दुनिया देखेगा। ऐसा भयानक परिवर्तन आपका जीवन में होने वाला है। मेरा बात मजाक समझने की भूल मत करना। चिट और पट दो, दोनों आपकी होगी। यह बात आप लिख करके रख लो। मेरा भविष्यवाणी पत्थर का लकीर है। कोई मेरा भविष्यवाणी गलत साबित कर देगा तो मैं उसे 10 लाख का इनाम दूंगा। यह एक देवता आपके साथ है और आपको भनक तक नहीं है, इसीलिए यह देवता आपसे बहुत ज्यादा क्रोधित हो चुका है, बहुत ज्यादा आपसे नाराज हो चुके हैं। आपको बता दें, आपके जीवन में बहुत बड़ी बड़ी मुसीबतें आई थीं, लेकिन फिर भी आपको अपने जीवन में ज्यादा परेशानी नहीं हुआ है, क्योंकि यह एक देवता की कृपा से आपकी सभी परेशानियां टल जाती थीं। आपको बता दें, इस देवता ने आपको कई बार मौत के मुंह से बाहर निकाला है। कई बार आपको इस देवता ने मरते मरते बचाया है। आपको बता दें, कई बार यमराज आपको लेने के लिए आपके दरवाजे तक आ पहुंचा था। कई बार आपको मौत का नींद सुलाने के लिए यमराज आपके घर के दरवाजे पर आए थे, लेकिन इस देवता ने यमराज से लड़ाई करके आपको बचा लिया है। हमराज से यह देवता सीधे भिड़ गया और यमराज को कह दिया कि आपको कुछ ना करें, नहीं तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा। आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत किस्मत वाले हैं, जो यह देवता आपके ऊपर मेहरबान है, जो यह देवता साया बनकर आपके साथ खड़ा है। आपको बता दें, पिछले 12 सालों से यह देवता आपकी जान की रक्षा कर रही है। पिछले 12 सालों से यह देवता आपके आसपास घूम रहा है और आपका अच्छे से देखभाल कर रहा है, आपका ध्यान रख रहा है। लेकिन आप कुछ ऐसा गलत कार्य कर चुके हैं, आप कुछ ऐसा गलती कर चुके हैं, आप कुछ ऐसा पाप कर चुके हैं जो आपको नहीं करना था। आपको बता दें, आपने जो गलती की है उससे यह देवता बहुत ज्यादा नाराज हो चुका है, यह देवता आपसे क्रोधित हो चुका है। तो आखिर यह देवता कौन है और आपका रक्षा किस प्रकार से कर रहा था, और अब यह देवता आपका साथ छोड़कर चला जाएगा तो आपके जीवन में क्या-क्या मुसीबतें आने वाले हैं, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। बस आपको एक छोटा सा काम करना है, ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करके पूरा ज्योतिष कार्यक्रम आखिरी तक देखना है। यह ज्योतिष कार्यक्रम बहुत खास और महत्वपूर्ण होने वाला है। आपको बता दें, आप अपने जीवन में हर वक्त किसी न किसी समस्याओं का सामना करते आ रहे हैं, जबकि यह एक देवता का कृपा दृष्टि हमेशा आपके ऊपर था, परंतु इस देवता का कृपा दृष्टि अब आपके ऊपर से उठने जा रहा है। ऐसे में आपको कौन-कौन सी बड़ी समस्याओं का सामना करना होगा और कौन-कौन सा बड़ा चमत्कार आपके साथ होने वाला है, सब कुछ विस्तार से आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आपसे हाथ जोड़कर विनती है, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें।
और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से हर हर महादेव, जय बाबा भोलेनाथ, जय मां काली, जय मां दुर्गा अवश्य लिखें। इसके लिए बिल्कुल भी संकोच ना करें। बिना संकोच किए इन सभी देवी देवताओं का नाम का जयकारा कमेंट बॉक्स में जरूर लगाएं। आपके ऊपर इन सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद बना रहेगा। आपको बता दें, आपके जीवन में कई प्रकार की समस्याएं दस्तक देने वाली हैं। कुछ समस्याएं बहुत बड़ी होगी तो वहीं कुछ समस्याएं बहुत छोटी होंगी। जो समस्याएं बहुत छोटी होंगी उससे सामने करना बहुत आसान होगा, परंतु जो समस्याएं बड़ी होंगी उससे सामना करना बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। इसलिए बेहतर रहेगा आप अपनी गलती को सुधार लें। आप अपने जीवन में जो गलती किए हैं उसे सुधार लीजिए और इस देवता से क्षमा मांग लीजिए। इस देवता के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो जाइए, यह देवता आपको माफ कर देंगे और आपको छोड़कर नहीं जाएंगे। आपको बता दें, जब भी हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्याएं आती हैं तो हम लोग देवी देवताओं के शरण में जाते हैं। हम लोग देवी देवताओं के पास जाते हैं, देवी देवता की मंदिर जाते हैं और उनसे अर्जी लगाते हैं कि मेरे जीवन में जो भी परेशानी है इससे मुझे जल्द से जल्द छुटकारा दिला दीजिए। इन सभी परेशानियों का सामना मैं नहीं कर सकता हूं। मेरे अंदर इतना हिम्मत नहीं है कि मैं इन सभी परेशानियों का सामना कर सकूं। हाथ जोड़कर इसी तरह से हम लोग देवी देवताओं के सामने अपना अर्जी लगाते हैं और देवी देवताओं की कृपा से हमारे जीवन की सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं, सभी परेशानियां खत्म हो जाती हैं और यह देवता तो हमेशा साया बनकर आपके साथ रहता है। ऐसे में अगर आप इस देवता से माफी मांग लेते हैं तो यह देवता आपके साथ ही रहेगा। यह देवता कहीं नहीं जाएगा और आपका जीवन का रक्षा करेगा। तो आप कौन सी गलती किए हैं जिस वजह से यह देवता आपसे क्रोधित है? आपसे कौन सी गलती हो गई है जिस वजह से यह देवता आपसे नाराज है? इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। साथ ही आपको यह भी बताएंगे कि किस प्रकार इस देवता से आप माफी मांग सकते हैं, किस प्रकार इस देवता से आप क्षमा मांग सकते हैं, ताकि राह देवता आपको माफ कर दें तथा आपको जीवन की सारी खुशियों दें। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिस मत करना, वरना बहुत पछताओगे, क्योंकि आप अपने ने जीवन में बहुत बड़ी बड़ी गलती किए हैं। फिर भी यह देवता ने आपको बचाया है। हर मुसीबत से इस देवता ने आपको छुटकारा दिलाया है। यह देवता हमेशा आपके साथ खड़ा रहकर आपको सभी परेशानियों से बाहर निकाला है।
लेकिन अब आपसे कुछ ऐसा पाप हो गया है, कुछ ऐसा गलती हो गया है जिसके कारण यह देवता आपसे नाराज हो गए हैं। लेकिन आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको च चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह एक काम कर लेने से यह देवता आपकी सभी गलतियों को माफ कर देंगे। सिर्फ आपको यह एक काम करना होगा। लगातार पांच दिनों तक आपको भोलेनाथ के मंदिर में जाकर महादेव जी का पूजा करना है और पांच गरीब बेसहारा लोगों को भोजन कराना है। ऐसा करने से महादेव जी आपकी सभी गलतियों को क्षमा कर देंगे और महादेव जी आपके साथ हमेशा रहेंगे। महादेव जी का साया आपके ऊपर रहेगा, महादेव जी का कृपा दृष्टि आपके ऊपर बना रहेगा, जिससे आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगा। इस बात की फुल गारंटी है। ज्योतिष शास्त्र में कई ऐसी महत्वपूर्ण वस्तुएं बताई गई हैं जो जीवन में सुख, समृद्धि और शक्ति का प्रतीक मानी जाती है। इनमें से दो खास चीजें हैं जिन्हें जेब में हमेशा रखने से जीवन में अद्भुत बदलाव देखे जा सकते हैं। पहली चीज है पीली सरसों और दूसरी है चंदन की लकड़ी का छोटा टुकड़ा। इन्हें साथ में रखने का महत्व केवल साधारण आस्था या मान्यता तक सीमित नहीं है। इसके पीछे गहरा ज्योतिषीय और आध्यात्मिक विज्ञान है जो जीवन में अद्वितीय प्रभाव डालता है। सबसे पहले बात करते हैं पीली सरसों की। सरसों को शुद्धता, समृद्धि और सुरक्षा का प्रतीक माना गया है। पीली सरसों में नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने और सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने का गुण होता है। यह माना जाता है कि इसे जेब में रखने से हमारे आसपास की ऊर्जा शुद्ध होती है और किसी भी प्रकार की नकारात्मकता हमसे दूर रहती है। हमारे आसपास की नकारात्मक ऊर्जा अक्सर हमारे मार्ग को अवरुद्ध करती है और पीली सरसों इस बाधा को दूर करने में सहायक होती है। विशेषकर उन लोगों के लिए जो व्यापार, नौकरी या किसी भी तरह के कार्य में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, उनके लिए पीली सरसों अद्भुत परिणाम देती है। ज्योतिषी कहते हैं कि सरसों की इस शक्ति से हमारे अंदर आत्मविश्वास बढ़ता है, जिससे हम किसी भी बड़े निर्णय को आत्मविश्वास के साथ ले पाते हैं। जब हमारे पास आत्मविश्वास और सकारात्मक ऊर्जा होती है तो पूरी दुनिया हमारे सामने झुकती है और हमारे कार्यों में सिद्ध मिलती है। अब बात करते हैं चंदन की लकड़ी के छोटे टुकड़े की। चंदन को शांति, पवित्रता और आध्यात्मिकता का प्रतीक माना गया है। इसे जेब में रखने से मन में शांति और स्थिरता का अनुभव होता है। जो लोग जीवन में मानसिक शांति की तलाश में होते हैं या जिनके मन में अस्थिरता होती है, उनके लिए यह विशेष रूप से लाभकारी होता है।
चंदन की सुगंध और इसका प्रभाव व्यक्ति के चारों ओर एक सकारात्मक आभा उत्पन्न करता है। जब चंदन की ऊर्जा हमारे साथ होती है तो लोग हमारी ओर स्वाभाविक रूप से आकर्षित होते हैं। यह हमारे व्यक्तित्व में ऐसी गंभीरता और आकर्षण लाता है जिससे लोग हमें अधिक सम्मान और मान्यता देते हैं। इन दोनों चीजों का मिश्रण हमारी ऊर्जा को ऐसा प्रभावशाली बनाता है कि किसी भी परिस्थिति में लोग हमारी बात मानते हैं और सम्मान देते हैं। जब हम किसी भी कार्य को करने के लिए सकारात्मक ऊर्जा और आत्मविश्वास से भरे रहते हैं, तब हम एक विजेता की तरह सामने आते हैं।